असलाम अलेकूं रामतुल्लाहे बरकातहूं और जनाब क्या लठीक है यह देखो कुछ बकरियां हैं इधर सभी बकरियां हैं उधर भी बकरियां हैं इधर सब बच्चे डाके हुए हैं ऐसे ऐसे फार्मिंग होती है इधर आज जानते हैं बकरियों को कैसे भूक बढ़ाएं भूक लगने के लिए क्या उपाय करें कि थोड़ा ज्यादा खाये ठंड के मौसम में क्योंकि ठंड है आप लोग जानते ही हैं कि ठंड में कितना मुश्किल होता है बकरी को भी और बच्चे लोग को भी चलो जानते हैं बकरी अगर खाना पीना छोड़ दे तो उसके लिए क्या किया जाए जानते हैं यही सब क्योंकि ठंड में ज्यादा तर बकरियां थोड़ा खाना पीना छोड़ देती है ऐसे बच्चे लोग भी खाना पीना छोड़ देते हैं तो यही जानने के लिए आज जानते हैं बकरी अगर खाना पीना छोड़ दे तो क्या करना चाहिए तो उसके लिए थोड़ा काला नमक ले लेना चाहिए करीब पांच गराम 6 गराम के करीब हिंग थोड़ा ले लेना चाहिए करीब वह भी 5-6 गराम 4-5 गराम ऐसे करके थोड़ा थोड़ा और लेहसुन 4-5 कलियां ले लेना चाहिए अधरक थोड़ा ले लेना चाहिए और सबको कूट कर जवाइन है जवाइन जिसको बोलते हैं वह भी ले लेना चाहिए यह सब कूट कर थोड़ा थोड़ा सब कूट कर उसमें थोड़ा गुड मिला लेना चाहिए थोड़ा मीठा के वज़े से सब खाएगी इसके लिए थोड़ा गुड मिला लेना चाहिए और सबको थोड़ा तेल में गरम करके डालें डाल के गरम करके बना दें उसका सरबत जैसा थोड़ा थोड़ा पिलाएं और नहीं तो थोड़ा सूखा भी बनाएं तो थोड़ा गोल गोली टाइप का लेड्डू जैसे बना बना के बड़े बड़े बखरियों को खिलाएं देखे रिजल्ट उसका ऐसा आता है भोग तो लगेगा कि क्या बताएं आप से गुड़ों जिसको भेली भी बोलते हैं हम लोग तो भेली बोलते हैं सब वही सब लेके मिला के एकदम ब मिलाएं बखरियों को टकाटक के एकदम खाएगी भी और मज़े से खाएगी पीएगी रहेगी वीडियो अच्छा लगे तो थोड़ा लाइक और सब्सक्राइब करना क्योंकि छोटा छोटा वीडियो बना रहा हूं इसके लिए ज्यादा समझा नहीं पाएगा चलो के झाल